आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, study glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। industrial revolution हम देखेंगे दोस्तों, लेक्चर 7 है ये World History का। इससे पहले 6 लेक्चर्स आ चुके हैं। मैं World History कवर कर रहा हूँ, मॉडर्न World History जो कि यूपीएससी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, सिलेबस के हिसाब से कवर कर रहा हूँ और ऐसे भी आपको बहुत कुछ पता चलेगा। दोस्तों इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, एक सेकंड लगेगा। 60% जो लोग वीडियोस देखते हैं वो सब्सक्राइब नहीं करते, तो I guess एक सेकंड में कुछ बिगड़ेगा नहीं। हमको बहुत अच्छा लगता है जब हमारे सब्सक्राइबर बढ़ते हैं, मोटिवेशन मिलती है। तो प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपको फायदा पहुंच रहा है, ठीक है। तो industrial revolution की बात करेंगे। ट्विटर पे मैं आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी। साथ ही साथ लेक्चर की pdf, जैसे ही लेक्चर अपलोड होता है हमारे टेलीग्राम चैनल पे pdf अपलोड हो जाती है, तो आप study glows इस नाम से हमारा टेलीग्राम है, आप इसको सब्सक्राइब करें। दोस्तों आई एम रियली सॉरी, ये हमेशा मेरी स्पेलिंग मिस्टेक हो जाती है, ये ओ होगा। तो industrial revolution की बात करें तो क्या है industrial revolution? औद्योगिक क्रांति। उद्योग बहुत ही इंपॉर्टेंट, पहले नहीं था, बिल्कुल नहीं था, था पहले, ऐसा नहीं है पहले नहीं था, बट ऐसे मॉडर्नाइज्ड फैक्ट्रीज नहीं लगी थी। भाई भारत में भी फैक्ट्रीज थी, ठीक है, फैक्ट्रीज इन द सेंस कि ऐसे मशीन्स नहीं थी, बट भारत में काम तो होता था ना। भारत की इंडस्ट्री थी, डोमेस्टिक इंडस्ट्री थी, लोग हाथ से काम करते थे। भारत की कला तो कितनी फेमस थी। इस वैली में जो खिलौने मिले हैं क्या कमाल के मिले हैं, तो ये दर्शाता है कि हमारी जो कला थी वो बहुत ही खूबसूरत थी। भारत की डोमेस्टिक इंडस्ट्री थी। एक समय पे भारत जो है दुनिया भर की जीडीपी में 1/3 कंट्रीब्यूट करता था। मुगल्स जब आए थे शानदार काम होता था, ज्वेलरीज में शानदार काम, कॉटन में शानदार काम, जो हमारे कपड़े होते थे बेहतरीन, दुनिया भर में एक्सपोर्ट करते थे हम लोग। लेकिन फिर आ गया industrial revolution. अब जाहिर सी बात है जब फैक्ट्री, जो फैक्ट्रीज हैं, फैक्ट्रीज लगना शुरू हो गई, तो फैक्ट्री का काम मशीन्स जो हैं इंसानों से ज्यादा जल्दी काम करेंगे, जाहिर सी बात है। जहां 100 इंसान लगने हैं और 100 इंसान लगेंगे एक काम को एक महीने में पूरा करेंगे, वही एक मशीन फैक्ट्री में एक मशीन उसी काम को एक दिन में पूरा कर देगी। तो ये जो industrial revolution आया, इसका ये बहुत बड़ा इंपैक्ट था कि जो कॉलोनाइज्ड नेशन थे उनकी डोमेस्टिक इंडस्ट्री पूरी तरीके से बर्बाद हो गई। और इसका फायदा किसको मिला? यूरोप को, स्पेशली इंग्लैंड को। खूब पैसा आया उनके पास, मैन पावर आई उनके पास। मैन पावर, एक एक चीज हम क्लियर करेंगे हालांकि। और इसी industrial revolution की वजह से सबसे इंपॉर्टेंट आइडियोलॉजी इस, अ, अ, सदी में, जो कि साम्यवाद की थी, कम्युनिज्म की थी, सोशलिज्म से ही निकला है कम्युनिज्म। अभी जब हम फिलोसफीज की बात करेंगे तब हम बात करेंगे कैपिटलिज्म, सोशलिज्म, कम्युनिज्म क्या है। यूपीएससी के सिलेबस में है तो हम देखेंगे अभी। तो इसी से ही कम्युनिज्म का उदय हुआ। कार्ल मार्क्स और फ्रेडरिक एंगल्स, इन्होंने एक के बाद एक एसेज लिखे और कार्ल मार्क्स ने सबको बोला all the labours in the world unite. अभी हम उसकी बात करेंगे।
तो industrial revolution औद्योगिक क्रांति थी, ठीक है। बेसिकली यहां पे एग्रेरियन सोसाइटी जो थी यूरोप में, उसको industrial, इंडस्ट्रियलाइज्ड सोसाइटी में, अर्बन वंस में कन्वर्ट कर दिया। समझ रहे हैं? बहुत लोगों ने शहरी, शहरों में माइग्रेट किया, शहरीकरण शुरू हो गया, पैसा खूब आने लगा ना, और यहीं से कैपिटलिज्म आया। industrial revolution ही से ही कैपिटलिज्म, कैपिटलिज्म आया। एडम स्मिथ आए, वेल्थ ऑफ नेशन लेके आए, उसमें उन्होंने बनाया, बताया कि पूंजीवाद बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए कैपिटलिज्म ने तो बहुत कुछ दिया है, ये तो आप मानेंगे ही, है ना। आज जो आप समाज देख रहे हैं, अगर हम भारत की बात करें, हालांकि भारत मिक्स्ड इकोनॉमी है, अगर हम भारत की बात करें तो कैपिटलिज्म ने दिया तो बहुत कुछ है, इससे तो कोई नकार नहीं सकता। आज जिस समाज में हम रह रहे हैं उस समाज में आप देखेंगे समृद्धि है, पैसा है, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, इनोवेशन, बहुत सारी चीजें हैं। But on the other hand लिया भी बहुत कुछ है। आप देखिए इनइक्वालिटी कितनी ज्यादा है, डिस्पेरिटी कितनी ज्यादा है। अब अगर industrial revolution का ही ये परिणाम है कि हम ग्लोबलाइज्ड हो गए हैं, तो एक अगर डूबेगा तो सब डूबते हैं। पहले एक डूबता था तो एक ही डूबता था, आप समझ रहे हैं। तो industrial revolution जो है ये कब शुरू हुआ, एग्जैक्ट डेट इसकी कोई भी आपको नहीं बता सकता, ठीक है। लेकिन ये एटीन्थ सेंचुरी में 1750 से industrial revolution शुरू हो गया था, आप समझ रहे हैं। 1750 से एटीन्थ सेंचुरी, मिड एटीन्थ सेंचुरी, और अभी तक industrial revolution, उसके बाद सेकंड industrial, थर्ड industrial, बहुत सारे रेवोल्यूशंस आए, ठीक है। पहले industrial revolution में तो सिर्फ यह था कि स्टीम इंजन बना, फैक्ट्रीज बनी, सेकंड में मॉडर्नाइज्ड, और थर्ड अभी जो हम हैं उसमें तो फिर हम एक बहुत ही आगे चले गए हैं, सब कुछ साइंस से कनेक्ट कर दिया है, गजब के इंजीनियरिंग प्रोडक्ट्स आ रहे हैं, है ना। तो हम पूरी तरीके से टेक्निकल हो गए हैं, समझ गए। तो कनेक्टिविटी, टेलीकम्युनिकेशन, ये आज का industrial revolution आप कह सकते हैं। अब सब इंडस्ट्री जो है वो सब ऑनलाइन हो गई है, है कि नहीं। ई कॉमर्स बहुत बढ़िया, घर बैठे बैठे आप ऑर्डर कर सकते हैं, और ये सब industrial revolution की ही देन है। लेकिन ऑन दी अदर एंड लिया भी बहुत कुछ है, वो भी हम देखेंगे, ठीक है। तो ये चीज आप समझे, क्या है industrial revolution, क्या है औद्योगिक क्रांति, उद्योगों को स्टैब्लिश करना, cement, glass making, textile industry सबसे इंपॉर्टेंट, इनको स्टैब्लिश करना, ताकि जो एग्रेरियन सोसाइटी, जो रॉ मटेरियल सबको मिल रहा है, जो कच्चा माल मिल रहा है सोसाइटी से, भाई यूरोप में, यूरोप में क्या पूरी दुनिया में सब गांव में ही रहते थे, सब गांव ही था एक तरीके से, लेकिन पैसा आएगा तो गांव बदलेगा, जमीनों में खूब बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज लगाई जाएंगी, जो खाली जमीन पड़ी है, शहरीकरण होगा, ठीक है। और जो एग्रेरियन सोसाइटी है वहां से जो रॉ मटेरियल्स आएंगे उसका हम यूज करेंगे, उससे हम प्रोडक्ट बनाएंगे। तो एक तरीके से यूरोप और अमेरिका को पूरी तरीके से इंडस्ट्रियलाइज्ड बना दिया था। और अब तो industrial revolution, खैर इंडस्ट्री जो है वो तो अगर आप इकोनॉमी को भी तीन में तोड़े तो अब तो इंडस्ट्री जो है वो एक बहुत बड़ा पार्ट है, एग्रीकल्चर, इंडस्ट्रीज और सर्विस, और सर्विस और इंडस्ट्री मैन्युफैक्चरिंग एक दूसरे से रिलेटेड है, समझ गए। तो ये चीज है।
अब यहां पे ये अर्ली ट्वेंटियथ सेंचुरी तक चला और अब हम थर्ड में हैं, ठीक है, जैसा कि आपको मैंने बताया अब भी revolution आ रहा है, ऐसी बात नहीं है, revolution में ही अब, लेकिन टेक्निकल revolution है, है कि नहीं? टेक्नोलॉजी, नई नई टेक्नोलॉजी, नैनो टेक्नोलॉजी, बीमारियां आने वाले समय में, बीमारियां, कैंसर जैसी बीमारियां आप देखिएगा दस मिनट में ठीक हो जाएंगी नैनो टेक्नोलॉजी से। स्पिनट्रॉनिक्स, बहुत बड़े बड़े, बहुत जबरदस्त टेक्नोलॉजी अब आ रही है, समझ गए? तो ये मिड एटीन्थ सेंचुरी में शुरू हुआ, ठीक है। अब हम आते हैं कहां से शुरू हुआ ये, इसका जो जनक है वो है इंग्लैंड। भैया देखो एक बात समझ लो, यूरोप में अगर हम बात करें तो फ्रांस और इंग्लैंड ये दो सबसे बड़ी ताकत, and you will be surprised to know कि फ्रांस सबसे बड़ी ताकत था यूरोप में, इंग्लैंड से भी ज्यादा बड़ी ताकत था फ्रांस। फ्रांस बहुत ताकतवर था, नेपोलियन ने तो फ्रांस को गजब की ताकत दे दी थी। बट अगेन इंग्लैंड के पास पैसा आ गया industrial revolution से। इंग्लैंड ने अपनी टेक्नोलॉजी किसी को नहीं दी जैसा अमेरिका करता है। अमेरिका industrial revolution से सबसे ज्यादा बेनिफिट यूरोप तो हुआ ही है, अमेरिका भी हुआ है ना। कैपिटलाइजेशन, कैपिटलिज्म जो है, ठीक है, वो industrial revolution से आया, पैसा industrial revolution से आया। और अमेरिका देखिए कैपिटलिस्ट नेशन है वो, कोल्ड वॉर तो पूरा इसी पे ही बेस्ड है। तो industrial revolution ने आने वाले समय के लिए बहुत सारे इवेंट्स की नींव लग, नींव रख दी। World war one, world war two, सब आप देखेंगे इससे रिलेटेड है, ठीक है। इतना भी किसी को प्रताड़ित मत करो, एक्सप्लॉइट मत करो कि वो आपके खिलाफ क्रांति कर दे। यही हुआ था industrial revolution से, ठीक है। जब बहुत कोई एक्सप्लॉइट होता है तब वो हमेशा उठता है, जब बहुत कोई दुखी होता है, परेशान होता है, उठता है। ये इसी यही यही सारी चीजें industrial revolution में हुई। इंग्लैंड जो है यूरोपियन कॉलोनीज बना रही थी, ठीक है, उनको पैसे चाहिए थे, उनको रॉ मटेरियल चाहिए थे। अभी मैं एक एक चीज आपको क्लियर कर दूंगा। तो होता क्या था कि जहां पे ये कॉलोनीज बनाते थे वहां के लोगों को बर्बाद कर देते थे, तो लोग परेशान, लोगों ने क्रांति छेड़ दी। और फिर वहां से बहुत सारे revolution आए, रशियन revolution आया, पहला कम्युनिस्ट नेशन बन गया सोवियत यूनियन। किसी ने नहीं सोचा था कि एक विचारधारा देशों में तब्दील हो जाएगी, उससे देश बनाए जाएंगे। कार्ल मार्क्स के काफी वक्त बाद कम्युनिस्ट revolution आया, फिर चाइना में आया, ठीक है, फिर क्यूबा, बहुत सारे देश बने, वियतनाम। तो इंग्लैंड जो है इसका जनक। अब इंग्लैंड में कैसे शुरू हुआ था ये देखिए, इंग्लैंड में जो अस्सी परसेंट, अस्सी से नब्बे परसेंट जो पॉपुलेशन थी वो रहती थी गांव में, ठीक है। अब इंग्लैंड का वेदर बड़ा अजीब है, जीसी लियोंग पे मैंने रिव्यू किया था ना इंग्लैंड का वेदर कैसा है, ठीक है। सर्दियों में यहां पे लोगों के पास काम नहीं रहता था, तीन चार महीने की सर्दी पड़ती थी, बिल्कुल काम नहीं रहता था, ठीक है। तो ऐसा है कि यहां पे वूल की, देखिए उस समय तक भारत में ब्रिटेन ऑलरेडी अपनी कॉलोनी बना चुका था, ठीक है, और कॉलोनी इन द सेंस कि भारत में ब्रिटेन अपने पांव जमा चुका था, ठीक है। तो ये जो आ, वूल का यूज किया यहां पे ब्रिटेन ने, ठीक है, इंग्लैंड ने। इंग्लैंड ने क्या बोला कि यहां पे जो बिजनेसमैन थे उन्होंने बोला कि एक काम करो, जो लोग गांव में रहते थे, मैंने बताया ना जो लोग गांव में रहते थे, ठीक है, लोग क्रॉप्स उगाते थे और एक ही तरीके, यहां पे क्रॉप रोटेशन का, एक ही जमीन पे अलग-अलग तरीके के क्रॉप नहीं उगाए जाते थे, एक जमीन पे एक ही तरीके का क्रॉप उगाया जाता था, ठीक है। तो यहां पे कुछ बिजनेसमैन आए, उन्होंने बोला कि एक काम करो, ये लो ऊन, वूल, सर्दियों में तो तुम्हारे पास कोई काम धाम रहता नहीं है, तो चलो हमको ऊन ही, ऊन से स्वेटर बना के दो, ठीक है, मतलब ऊन को सी के दो, आप समझे। तो यहां पे हम देखते हैं जो गांव में लोग रहते थे उन्होंने इस चीज को हाथों हाथ लिया। क्यों? चार महीने उनके पास कोई काम नहीं, यानी कि पैसा नहीं, वूल उनको मिला, ऊन से सब, सब कुछ शुरू हुआ था, स्पिनिंग द वूल, आपने सुना होगा ना वो spinster, spinning the yarn, sorry, ये सब जो मुहावरे हैं ना ये यहीं से निकले हैं। तो भैया ऐसा है कि यहां पे आउटसोर्सिंग होने लगी, मतलब यहां पे लोग आके कहते थे गांव में कि आप ये लो पकड़ो ऊन, हम पैसा दे रहे हैं, लेकिन ये जो ऊन से आप स्वेटर बनाएंगे, जो प्रोडक्ट्स बनाएंगे, उनको आप हमको देना। लोगों ने बोला ठीक है, हम वैसे भी हमारे पास काम तो रहता नहीं है, हम यही कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहां पे फैक्ट्रीज तो थी नहीं, तो फैमिलीज काम करती थी, परिवार काम किया करते थे। परिवार में जो लोग होते थे ना, इवन बच्चे तक, ठीक है, वो सब काम किया करते थे, ठीक है। जो अनमैरिड वुमेन, स्पिंस्टर, ये लोग स्पिन करते थे, स्पिनिंग द यार्न, वहीं से स्पिंस्टर आया है, ये सब काम किया करती थी, समझ रहे हैं। अब धीमे धीमे मांग बढ़ने लगी, ठीक है, मैन पावर मिल गई, गांव से मैन पावर मिली, ठीक है, गांव में मैन पावर मिली, फैमिलीज मिली, उनको पैसा दे दिया जाता था। लेकिन प्रॉब्लम यह हो गई कि ये लोग बहुत ज्यादा काम कराते थे, एक तरीके का कॉन्ट्रैक्ट था ये। आप समझ रहे हैं मैं क्या बोलना चाहता हूं? गांव वालों को, गांव वालों के जाड़ा, फिर से मैं रिवाइज कर देता हूं, सर्दियों में क्या होता था, गांव वाले के पास कोई काम नहीं रहता था। तो यहां पे बिजनेसमैन आए, ठीक है, उन्होंने बोला हम तुमको पैसा देंगे, ये लो ऊन, वूल, और इससे हमको प्रोडक्ट्स दो, ठीक है। तो स्पिनिंग शुरू हो जाती थी। एक एक फैमिली क्या करती थी, ऊन लेती थी और उसको प्रोडक्ट में तब्दील करती थी और वो सप्लाई करती थी किनको, जिन्होंने उनको कॉन्ट्रैक्ट दिया है। तो एक तरीके से कॉन्ट्रैक्ट था, सब कॉन्ट्रैक्ट था ये। आउटसोर्सिंग होती थी। आउटसोर्सिंग क्या होती है? आउटसोर्सिंग मतलब बाहर का काम जो है, बाहर वाले जो है वो आपसे काम कराएं, वही आउटसोर्सिंग होती है। उनकी जरूरत है, पैसे उनके, मेहनत आपकी और प्रॉफिट उनका, सिंपल सी बात है, समझ रहे हैं। आपको मैं इतना पैसा दूंगा और ये प्रोडक्ट आपको मुझे इस तय सीमा पे, इस तय तारीख पे बना के देना है और आप मुझे वो प्रोडक्ट देंगे। या बहुत सारी चीजों में अब तो आउटसोर्सिंग होती है, ठीक है, ऑनलाइन शॉपिंग में भी आउटसोर्सिंग की जाती है, कोई दिक्कत नहीं है, समझ रहे हैं। तो यहां पे आउटसोर्सिंग उस समय होने लगी। बिजनेसमैन आते थे, रॉ मटेरियल्स देते थे गांव वालों को, और वो क्या करते थे, जो फैमिलीज होती थी, बच्चा, औरत, पिताजी, माताजी, सब लोग ये जो चरखा है ये चलाते थे, ठीक है, और वूल जो है, ठीक है, वूल से प्रोडक्ट बनाते थे। अब इसके बाद दोस्तों अमेरिका में ब्रिटेन ने कॉलोनी बना ली, आपको पता ही है, वहां पे आ गया कॉटन। इधर भारत में कॉलोनी बनाई है, ठीक है, भारत में भी मिलता है इंडिगो, नील, ठीक है, रॉ मटेरियल मिलने लगे यहां पे। तो भर भर के रॉ मटेरियल जो है कॉलोनाइज्ड नेशन में से इंग्लैंड में आने लगे। कॉटन कल्टीवेशन इधर अमेरिका में होने लगी, साउथ में स्लेवरी की शुरुआत, भाई मैन पावर की कमी, कॉटन कल्टीवेशन जो है बहुत मुश्किल, जो कॉटन की खेती होती है ना बहुत मुश्किल होती है, और कॉटन बहुत इंपॉर्टेंट, कॉटन क्लोथ ही सब, हर कोई कॉटन क्लोथ प्रेफर करता है, कॉटन के कपड़े बहुत अच्छे होते हैं, गर्मी में आपको बिल्कुल गर्मी लगेगी ही नहीं, बहुत हल्के होते हैं, समझ रहे हैं, लेकिन कॉटन को उगाना बहुत मुश्किल होता है, उसमें कीड़े लग जाते हैं। अब ब्रिटेन छोटा सा एक आइलैंड, ब्रिटिश आइल्स की बात करें, इंग्लैंड छोटा छोटा सा देश, तो कहां से उसको मैन पावर मिलेगा? अफ्रीका को कॉलोनाइज करना शुरू किया, ठीक है, इसमें इंग्लैंड फ्रांस सब थे, ये औद्योगिक क्रांति फैली ना यूरोप में, तो अफ्रीका को कॉलोनाइज करना शुरू किया। अफ्रीका से पावर जो मैन पावर जो है, जो स्लेव्स हैं, वो भर भर के अमेरिका भेजे जाते थे। और इधर भारत में क्या हो रहा है, भारत में डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज को बर्बाद किया जा रहा है, ठीक है। अब डोमेस्टिक इंडस्ट्री को कैसे बर्बाद किया जा रहा है? जब ये revolution आया, जब इंडस्ट्रीज बनी, तब फैक्ट्रीज एस्टैब्लिश होने लगी, ठीक है। उसके बाद इनोवेशन, इनोवेशन मतलब मशीन्स एस्टैब्लिश होने लगी, यहां पे इनोवेशंस होने लगे। भैया न्यूटन भी आ गए थे ना, न्यूटन और भी साइंटिस्ट, इधर जेम्स वॉट ने स्टीम इंजन, अब स्टीम इंजन एक बार आया तो भैया उस मॉडल को अपना के बड़ी बड़ी मशीन्स लगाई गई, ठीक है। अभी हम स्टीम इंजन की बात करेंगे जिसने सब कुछ बदल के रख दिया, ठीक है, और वहां से ही एक तरीके से industrial revolution की शुरुआत बोलते हैं, है ना। तो फैक्ट्रीज, फैक्ट्रीज बनाई जाने लगी, हर कोई यहां पे काम करने लगा और फैक्ट्रीज बनने लगी। तो क्या हुआ, देखिए एक और चीज समझिए कि अभी तक क्या हो रहा है, गांव के लोगों को काम मिल रहा है, गांव वाले खुश। लेकिन अब ब्रिटेन के जो बड़े बिजनेसमैन थे, जब स्टीम इंजन आया तो लोगों को समझ में आ गया कि अब हमको काम नहीं देंगे, ठीक है, काम एकदम से उनको देना बंद कर दिया। लोग जो है इन बिजनेसमैन पे डिपेंडेंट, तो लोगों ने क्या किया, जब उनके पास पैसा नहीं था तो वो शहर माइग्रेट करने लगे, शहरों में आके काम करने लगे, समझ रहे हैं। तो यहां पे एक ये भी प्रॉब्लम बोली जाती है industrial revolution की कि लोग इतने ज्यादा शहर में आ जाते थे काम की तलाश में कि शहर ओवरक्राउडेड होने लगे। लेकिन ब्रिटेन को सब बढ़िया, ब्रिटेन में सब कुछ बढ़िया, इंग्लैंड में सब अच्छा चल रहा है। क्यों? क्योंकि उनके पास खूब भर भर के पैसा आ रहा है। तो इंग्लैंड को रॉ मटेरियल भी मिल रहा है, भारत से रॉ मटेरियल आता है, खूब बढ़िया रॉ मटेरियल आता है। भारत एक समय पे बहुत कुछ एक्सपोर्ट करता था, समझ रहे हैं। लेकिन जब ब्रिटेन में industrial revolution आया और इंग्लैंड ने भारत को पूरी कॉलोनी अपनी अठारह सौ सत्तावन आते आते भारत पूरी तरीके से इंग्लैंड की जब कॉलोनी हो गया, one is to fifty two hundred का रेशियो था।
एक प्रोडक्ट अगर भारत का इंग्लैंड जाता है तो इंग्लैंड से बावन सौ प्रोडक्ट भारत आते थे, तो भारत पूरी तरीके से बर्बाद हो गया था, यहां की डोमेस्टिक इंडस्ट्री को तबाह कर दिया था। वही चीज है ना कि जितनी जल्दी इंडस्ट्रीज में काम होगा उतनी जल्दी जो मैन पावर है, जो लोग है, वो काम नहीं कर पाएंगे। आप समझ रहे हैं ये बात मेरी? तो ये industrial revolution की हो गई शुरुआत। लोगों ने अर्बनाइजेशन, लोग शहर की तरफ गए, समझ रहे हैं, बड़े-बड़े उद्योग लगने शुरू हुए, ओके, और इन्वेंशन होना शुरू हुआ। ये कुछ रीजंस थे और शुरुआत हुई थी वूल से। तो इनके पास मैन पावर भी है, रॉ मटेरियल भी है, पैसा भी है, सब कुछ है इंग्लैंड के पास। अब इंग्लैंड से ये हर जगह फैला, ठीक है। और देखिए इंग्लैंड के और क्या कारण थे, ठीक है। एक बहुत बड़ी इंग्लैंड का, इंग्लैंड में revolution आने का यह भी कारण था फ्यूल, ठीक है। अब फ्यूल की अभी इस पे मैं आता हूं, ठीक है, थोड़ी देर में आता हूं। ये देखिए कैसे कैसे industrial revolution फैला। ये यूनाइटेड किंगडम से शुरू हुआ, समझ रहे हैं, कलर कोडेड में देख लीजिए, शानदार मैप है, पिन इंटरेस्ट से मैं लेके आया हूं, ठीक है। ये सब उन्हीं के मैप है, मैं तो कुछ बनाता नहीं हूं, मैं नेट से ही लेता हूं, ठीक है। तो भैया उन्हीं को ही क्रेडिट जाएगा। तो यहां से industrial revolution यूके से शुरू हुआ, बहुत इंडस्ट्रीज लगी। उसके बाद ये जर्मनी में फैला, फ्रांस में फैला, और कंसेप्ट सेम था। ये लोग कंसेप्ट इन सब सारे नेशंस का सेम था। रॉ मटेरियल कहां से आएंगे? कॉलोनाइज्ड नेशन से। अमेरिका से रॉ मटेरियल लेके आओ। अफ्रीका में भी, अफ्रीका के कितने सारे देश जो है वो फ्रांस के कब्जे में थे, ठीक है। अमेरिका में भी स्पेनिश सेटलमेंट थे, स्पेनिश सेटलमेंट्स थे, आप समझ रहे हैं। तो ये जो कॉलोनिज्म और इंपीरियलिज्म, उपनिवेशवाद की जो रेस थी ना, उसमें यूरोप के बहुत सारे देश शामिल थे, ठीक है। तो हम ये देख रहे हैं कि सबसे पहले यूनाइटेड किंगडम में आया industrial revolution, उसके बाद 1800 आते आते ये फ्रांस और जर्मनी में फैल गया, नेदरलैंड्स, बेल्जियम, स्विट्जरलैंड में फैल गया। नाइनटीन्थ सेंचुरी आते आते ये पूरे यूरोप में फैल गया था। अब हम बात करते हैं स्टीम इंजन और फ्यूल की, ठीक है। ये industrial revolution को बल दिया सबसे important invention of steam engine, जिसका श्रेय जाता है जेम्स वॉट को। हालांकि जो मॉडल था थॉमस न्यूकॉमन का था, ठीक है, बट जेम्स वॉट ने 1760 में स्कॉटिश इंजीनियर, स्कॉटलैंड किसके अंडर है? इंग्लैंड के अंडर, ब्रिटेन के अंदर, ग्रेट ब्रिटेन बोला जाता था ना इसको, याद है कि नहीं, यूनाइटेड किंगडम। तो जेम्स वॉट स्कॉटिश इंजीनियर, उन्होंने बना दिया न्यूकॉमन के मॉडल से स्टीम इंजन। खेल खत्म, खत्म खेल, स्टीम इंजन बना दिया। स्टीम इंजन क्या करता है? सिंपल सी चीज, what does steam engine do? Energy convergence. देखिए जितनी भी मशीन्स होती है वो एनर्जी कन्वर्ट करती हैं, बस आइंस्टीन का लॉ है, है कि नहीं, कि energy neither be created nor be destroyed but it's simply converted. तो भैया स्टीम इंजन क्या करता है? सिर्फ और सिर्फ एनर्जी को कन्वर्ट करता है। कौन सी एनर्जी?
इधर से कोयला घुसाओ <laughs> ठीक है, उधर से एनर्जी निकलेगी, मतलब heat energy into mechanical energy. आप समझ रहे हैं? तो इधर आप कोयला डालिए थ्रू मशीन, थ्रू सर्किटरी, हालाँकि सर्किटरी तो बहुत एक एडवांस टर्म हो गया, उस समय तो नहीं थी, लेकिन through mechanical design mechanical energy में कन्वर्ट हो गया। मैकेनिकल एनर्जी क्या? चलने वाली energy, the thing which is in motion, यानी कि हीट एनर्जी से आप किसी मशीन को चला रहे हैं, खेल खत्म। फिर ये मॉडल फैक्ट्रीज में अप्लाई किया गया, मोटर्स लगाई गई। भाई आपकी मोटर क्या करती है? देखो कोई भी मशीन क्या, उसको एनर्जी की जरूरत है, वो एनर्जी आप कहीं से भी लेके आओ, जैसे हमारा बिजली, हमारा बिजली कहां से आती है? कोल से आती है। तो स्टीम इंजन सबसे बड़ा रीजन था, और इसको बल कहां से मिल रहा था? कोल से। आप समझ रहे हैं, कोयला। तो अब आप आइए यहां पे, ठीक है, कोल सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट आयरन ओर और कोल का मिलना, लोहा और कोयले का मिलना, ये बहुत इंपॉर्टेंट। इंग्लैंड में कोल के रिसोर्सेस थे और कोल एक एनर्जी होती है, आज भी कोयले के बिना आप एनर्जी को इमेजिन नहीं कर सकते। हम भी कोयले पे ही डिपेंडेंट है, भारत भी कोयले पे ही डिपेंडेंट है, हमारी बिजली कोयले से आती है। एनटीपीसी का फुल फॉर्म क्या है? National thermal power corporation. Thermal energy को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट किया जाता है। तो कोल बहुत इंपॉर्टेंट है, फ्यूल, पेट्रोलियम सब हाइड्रोकार्बन है, कोल इज हाइड्रोकार्बन। हाइड्रोकार्बन से हाइड्रोजन प्लस कार्बन, उससे एनर्जी मिलती है। सॉरी, साइंस में नहीं जाऊंगा मैं, बट समझने के लिए इंपॉर्टेंट है, आप ये समझिए, ठीक है, समझना पड़ेगा आपको। तो कोल के रिजर्व्स मिले इंग्लैंड में। अब इंग्लैंड को एक वरदान था, ठीक है, वरदान है कि यहां पे खूब सारे रिजर्व्स मिल गए कोल के। देखिए इंग्लैंड जो है, इंग्लैंड में फ्यूल कहां से आता था? इंग्लैंड आ, कैसे फ्यूल को लेके आता था? लकड़ियों से, लकड़ियों को जलाया जाता था। और इंग्लैंड की फ्यूल की जो आपूर्ति इतनी ज्यादा तो थी नहीं, लेकिन जो फ्यूल की आपूर्ति है वो लकड़ियों से पूरी होती थी। लेकिन जब कोयला मिलना शुरू हुआ और इधर स्टीम इंजन का डेवलपमेंट हो गया, तो बस फिर कोयले का ऐसा यूज किया है इंग्लैंड ने, एक के बाद एक फैक्ट्रीज और इनोवेशंस होने शुरू हो गए। आप समझ रहे हैं? कोयले और लोहे की मांग इसलिए भी थी क्योंकि नेपोलियन ने बैंड बजा के रखी हुई थी। तो भैया लोहे से आप हथियार बनाएंगे और लोहा बहुत इंपॉर्टेंट है, and iron is the iron abundant metal है, आयरन बहुत मिलता है, ठीक है। तो लोहे और कोयले की वैसे भी बहुत ज्यादा आप, बहुत ज्यादा मांग थी, क्योंकि इधर नेपोलियन से यूरोप वॉर लड़ रहा था। तो आप समझ रहे हैं, फ्रांस से इधर इंग्लैंड वॉर लड़ रहा था, इधर रशिया वॉर लड़ रहा था, तो नेपोलियनिक वॉर ये मैंने कवर किया था ना rise and fall of the Napoleon में। तो भैया वॉर कैसे लड़ा जाएगा? युद्ध लड़ने के लिए आपको रिसोर्सेज चाहिए, और वो रिसोर्सेज लोहा निकालो, कोयला निकालो, कॉपर निकालो, इससे हथियार बनाओ, बस हो गया। और इंग्लैंड में भर भर के रिसोर्सेज मिले, कोयले के तो बहुत सारे रिसोर्सेज मिल गए, और ज्यादा डीप जाने की जरूरत भी नहीं थी। कोयले की खदान है, कोयला आपको अंदर मिलेगा ना धरती के, तो ज्यादा डीप जाने की जरूरत भी नहीं थी, खोदा कोयला मिल गया, ऐसा होता था। और फिर कोयले का यूज करना इंग्लैंड ने शुरू कर दिया, और इसी टेक्निक को यूरोप ने फिर अब आजमाया। आप देखिए इसी के, अब आप समझे कि नहीं, आप डॉट्स कनेक्ट करिए, इधर स्टीम इंजन और इधर कोयला, स्टीम इंजन कोयले से चलेगा, नाम ही ना स्टीम इंजन, यही भाप जो है कोयले से एनर्जी जनरेट होगी, हीट एनर्जी, और यही आपके पहियों को एनर्जी प्रदान करेगी। ये देखिए, ठीक है, ये पूरी भाप जनरेट होती है, ये मॉडल है उस समय का, और ये पहिया है, इसी एनर्जी से ये एनर्जी देगा, और ये फिर आपका जो पहिया है ये चलता रहेगा। आप समझ रहे हैं, चक्र की तरह। तो एक तरीके से स्टीम इंजन एक बहुत बड़ा साइंटिफिक इनोवेशन था, जिसकी वजह से industrial revolution बहुत आगे एक अलग ही लेवल पे चला गया। और मेन रीजन जो है industrial revolution का was steam engine and coal. आप समझ रहे हैं, ये इमीडिएट रीजन थे कि तुरंत जैसे ही इसकी इन्वेंशन हुई, तुरंत इंग्लैंड को समझ में आ गया। इंग्लैंड में एक और चीज थी ना, इंग्लैंड में लिबरलिज्म था। ये भी बहुत, लिबरलिज्म को लोग अक्सर बहुत गलत कंटेक्स्ट में लेते हैं। लिबरल का मतलब ये नहीं होता कि आप गलत चीज करें, आप देश को गाली दें, ये लिबरलिज्म का मतलब नहीं है। आपको जान के हैरानी होगी, हिंदुइज्म जो है वो is the most liberal religion in the world. आप पढ़िए हिंदुइज्म को। लिबरल का मतलब होता है रैशनल थिंकिंग, जो चीज सही है आप उसको अप्लाई करो। और इंग्लैंड में, इंग्लैंड में पार्लियामेंट रूल करती थी, राजा का रूल करता, रिलीजन धर्म अगर रूल करता तो शायद industrial revolution नहीं आता। आज भी आप देखिए जहां पे धर्म का रूल है, मिडिल ईस्ट में देखिए, है ना, जहां पे धर्म रूल करता है वो देश ज्यादा डेवलप नहीं है, है ना, वहां पे इंडस्ट्रीज या कैपिटलिज्म नहीं है, ठीक है। लेकिन जहां पे लिबरलिज्म है वहां पे कैपिटलिज्म भी है। आप समझ रहे हैं? तो यह भी एक बहुत बड़ा कारण था। तो हम यहां पे देख रहे हैं कि भैया ये स्टीम इंजन से ये जो भाप है, ये कोयला डाला जाता था और फिर एनर्जी में कन्वर्ट होके, मतलब कोयला जो है आपकी हीट एनर्जी, ये स्टीम में कन्वर्ट होके आपके इस पहिए को एनर्जी प्रदान करती थी। फोर्स, मैकेनिकल फोर्स डेवलप होती थी, जिसकी वजह से पहिया घूमता था। जितना कोयला डालोगे उतनी तेज चक्का घूमेगा और उतनी ज्यादा आपको एनर्जी मिलेगी। देखिए ऐसे ये स्टीम इंजन से स्टीम इंजन से रेलवे इंजन बना। स्टीम इंजन अक्सर लोग सोचते हैं कि सिर्फ और सिर्फ रेलवे इंजन, अरे नहीं भैया, स्टीम इंजन को बहुत जगह यूज किया गया। यही स्टीम इंजन स्टीमर्स में लगा दिया और ब्रिटेन ने इन्हीं स्टीमर्स का यूज करके ये जो बड़े-बड़े शिप्स बनाए ना, ये इंग्लैंड में बनने शुरू हुए। क्यों? क्योंकि स्टीम इंजन आ गया था। इसी स्टीम इंजन से ब्रिटेन ने बड़े-बड़े शिप्स बनाए और अपनी टेक्नोलॉजी किसी को नहीं बेची उसने, किसी को। उसको पता था मैं जिसको बेच दूंगा ये टेक्नोलॉजी, वो मेरी टेक्नोलॉजी को कॉपी करके मेरी तरह अमीर हो जाएगा। तभी तो इंग्लैंड इतना ताकतवर हो गया। भारत में उसने कैसे यही शिप से कब्जा किया। उस समय रेलवे, रेलवे तो था नहीं उस समय, सबसे इंपॉर्टेंट तो शिप्स थे ना, तो शिप्स को मॉडर्नाइज कर दिया, शिप्स का आधुनिकीकरण कर दिया, स्टीम इंजन लगा दिया वहां पे। शिप्स भी कोयले से चलता था और ये शिप्स दूरी बहुत दूर दूर जाते थे, भारत आ गए, सात समुंदर पार करके भारत आ गए। और जो एक्सपोर्ट होता था ना भारत से, जो भी रॉ मटेरियल आते थे वो इन शिप्स पे रखे जाते थे और वो वापस यूरोप आते थे। वक्त बचता था और खूब सारी चीजें एक्सपोर्ट की जाती थी भारत से, रॉ मटेरियल आता था। अब आप समझ पा रहे हैं? तो स्टीम इंजन इसलिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट था। फैक्ट्रीज में लगाया, फैक्ट्रीज में मशीन बनानी शुरू कर दी इसी स्टीम इंजन के थ्रू, ठीक है। यही मॉडल को अपना के फैक्ट्री में बड़ी-बड़ी मशीन लगा दी। एक बार मशीन आई तो धड़ाधड़ प्रोडक्शन शुरू हुआ और यहीं से फिर कैपिटलिज्म का कंसेप्ट आया। यह चीज आप समझे। अब यहां पे इंग्लैंड में एक और प्रॉब्लम थी। क्या प्रॉब्लम थी इंग्लैंड में? प्रॉब्लम यह थी कि भैया पैसे भी तो चाहिए, बैंक ऑफ इंग्लैंड है ना, 1635 में बैंक ऑफ इंग्लैंड जो है, मतलब 1635 में क्या तभी स्टैब्लिश हुआ था, लेकिन बैंक ऑफ इंग्लैंड ने क्या किया, पैसे देने शुरू किए, लोन देने शुरू किए, लो पैसा लो, खूब जाओ और उद्योग स्टैब्लिश करो, लोन देने शुरू किए, बाकायदा स्टॉक एक्सचेंज डेवलप हो गए, मार्केट से पैसा उठाने लगे यहां पे लोग। अब इंग्लैंड में क्या था, मैन पावर की कमी, इंग्लैंड में पॉपुलेशन बहुत कम और प्रोडक्शन बहुत आई। इतना ज्यादा industrial revolution ने रॉ मटेरियल इतना आ रहा था, सप्लाई इतनी आ रही थी, ठीक है, डिमांड बहुत ज्यादा थी, सप्लाई भी आ रही है, लेकिन मैन पावर कहां से लाएंगे? तो भारत को उसने यूज करना शुरू किया। समझ रहे हैं, भारत में भी इंडस्ट्रीज लगाई, भारत से रॉ मटेरियल लेता था, भारत को ही बेचता था, लोग भारत के कपड़े, मतलब इधर यूरोप के कपड़े पहनते थे और भारत से पूरा पैसा, ड्रेन ऑफ वेल्थ बोला था ना दादा भाई, इधर दादा भाई नारोजी ने ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी जो दी थी, आप समझ रहे हैं। तो ये सब कुछ, तो भारत से खूब पैसा जा रहा था, क्यों? industrial revolution की बदौलत। तो एक तरीके से industrial revolution एक बहुत बड़ी वजह बना कॉलोनाइजेशन की, ठीक है। अब उसके बाद फिर और बहुत बड़े-बड़े एडम स्मिथ आ गए, ये सोशल फिलोसोफर थे, इन्हों, इनको मॉडर्न इकोनॉमिक्स का तब इकोनॉमिक का कंसेप्ट आया। 1776 में इन्होंने वेल्थ ऑफ नेशन पब्लिश कर दी, ये किताब थी इनकी, मैग्नम ऑपस। अब इन्होंने क्या बोला, फ्री मार्केट, चीजों को मार्केट के ऊपर छोड़ दो, लेसा फेयर की थ्योरी। और इन्होंने बोला कैपिटलिज्म ठीक है, industrial revolution में गलत क्या है, यहां पे लोगों को काम मिल रहा है, देश की जीडीपी बढ़ रही है, लोग समृद्ध हो रहे हैं, लोगों के पास पैसा आ रहा है, तो इसमें प्रॉब्लम क्या है? इनविजिबल हैंड की इन्होंने थ्योरी दी।
कि यही कैपिटलिज्म, ये जो पूरा बिजनेस मॉडल है ना, इसके अनइंटेंडेड सोशल बेनिफिट्स हैं, वो सब इनविजिबल हैंड है। ये जो प्रोडक्शन हो रहा है इससे आप सरकार को पैसा दे रहे हैं, इनविजिबल हैंड। लोगों का घर चल रहा है, बहुत सारे रिसोर्सेज, इनविजिबल हैंड। आप समझ रहे हैं? तो एडम स्मिथ ने क्या किया, वेल्थ ऑफ नेशन, इन्होंने और बल दे दिया कैपिटलिज्म को, और यहां से फिर पूरा का पूरा कैपिटलिस्टिक मॉडल शुरू हो गया। और अब industrial revolution पूरे यूरोप में फैल गया था और खूब सारी फैक्ट्रीज बननी शुरू हुई। आप समझ रहे हैं? तो भैया ऐसा है क्या, अभी हमने देखा, ठीक है, अभी तक हमने क्या क्या देखा, रीजंस देखे, और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट कोल और स्टीम इंजन, समझ रहे हैं। उसके बाद अब हम आते हैं वर्किंग कंडीशंस पे। देखिए ये बहुत अच्छी बात थी कि industrial revolution यूरोप में फैला, जिसकी वजह से जो कॉलोनाइज्ड नेशन थे उनको बहुत चुकाना पड़ा, उनकी तो डोमेस्टिक इंडस्ट्री बर्बाद हो गई है ना। लेकिन इस वर्किंग कंडीशंस की बात करें तो वर्किंग कंडीशन बहुत खराब थी, ठीक है। ब्रिटेन में लोग जो है अब गुस्से में आने लगे थे। देखिए ब्रिटेन ने खाली, अगर यूरोप की बात करें तो उन्होंने सिर्फ और सिर्फ भारत का ही शोषण नहीं किया है, अफ्रीका का ही शोषण नहीं किया, अमेरिका का ही एक्सप्लॉयटेशन नहीं किया, बल्कि उन्होंने अपने लोगों का भी उतना ही शोषण किया है जितना दूसरे देशों का किया है। industrial revolution में क्या होता था, लॉस तो थे नहीं। अब आप समझिए, अभी तक आपने पूरा समझ लिया industrial revolution क्या था, इसके इंपैक्ट क्या क्या थे। कोई कानून तो था नहीं, तो होता क्या था, पूरे परिवार को लेके आते थे ये लोग, फैक्ट्री में ढकेल देते थे, 24 घंटे काम करो, छोटे छोटे बच्चे। देखिए मशीन जो होती थी ना, कुछ मशीन जो होती थी वो बहुत बड़ी होती थी और जो हाथ होता था वो लोगों का नहीं पहुंचता था, तो 8-8 9-9 साल के छोटे बच्चे तो उनके छोटे आते वो पहुंच जाते थे, ठीक है। तो भैया उनसे बाकायदा काम कराया गया और बच्चों को खूब पीटते थे ये लोग अगर वो लोग काम नहीं करते थे। इनका इतिहास बड़ा काला रहा है industrial revolution, जब आप किताबें पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा। तो आप समझ रहे हैं। तो यहां पे लोगों का मूड खराब होने लगा। वर्किंग कंडीशन जो है वो बहुत अच्छी नहीं थी। फैक्ट्रीज की बात करें, फैक्ट्री में जब प्रोडक्ट बनते थे तो वहां पे 24-24 घंटे काम कर रहे हैं, 20-20 घंटे, कोई छुट्टी नहीं। ऊपर से जो पैसा है, जो प्रॉफिट है, बहुत ही कम अमाउंट इनको दिया जाता था, लेबर्स को दिया जाता था बहुत ही कम अमाउंट। आप समझ रहे हैं। उसके बाद ये सारी चीजें हुई, जब लोग बहुत ज्यादा परेशान हो गए, ट्वेंटिएथ सेंचुरी आते आते लोगों का मूड खराब हो गया, ऊपर से माइग्रेशन हो रहा है, शहरों में माइग्रेशन हो रहा है, अर्बनाइजेशन हो रहा है, ठीक है, ओवर क्राउडेड सिटी हो गई, लोगों को काम चाहिए, लोगों को पैसा चाहिए। भाई देखो अब एग्रेरियन सोसाइटी तो सपना हो गया, आप समझ रहे हैं ना, यही आज भी तो प्रॉब्लम है ना। एग्रीकल्चर में जो एक्चुअली में प्रोडक्ट आपको प्रोवाइड कर रहा है उसको तो कुछ मिलता नहीं है। यही उस समय industrial revolution में हुआ, लोगों को तो कुछ मिल नहीं रहा था। जो गांव से प्रोडक्ट्स आ रहे थे, इधर भारत से जो रॉ मटेरियल जहां से आ रहा था, आप समझ रहे हैं ना, भारत में इंडिगो इसीलिए ही तो चंपारण सत्याग्रह हुआ था ना, नील। ये नील क्यों, डाई होता है ना नील, ये ब्रिटेन जो है भर भर के मंगाता था भारत से। क्यों? क्योंकि ये जो कपड़े होते थे इनको रंगा जाता था और भारत का नील बहुत फेमस था। तो ब्रिटेन क्या कहता था भारत के किसानों से, भाड़ में जाए, भाड़ में गए तुम, हमको नहीं चाहिए चावल, हमको नहीं चाहिए गेहूं, हमको नील उगा के दो, हमको इंडिगो चाहिए, मरो चाहे जियो। ये ब्रिटेन का रवैया रहता था, ठीक है। तो किसान बोलते थे हम इंडिगो कैसे, कमर्शियल क्रॉप हम कैसे उगा लें भैया, उसके लिए बहुत चीजें, प्लस हमको बड़ी मेहनत करनी पड़ती है, प्लस हम खाएंगे क्या, हमको पैसे तो मिलते नहीं, ऊपर से इतना टैक्स। लेकिन माना नहीं यहां पे ब्रिटेन। और इधर गांधी जी ने फिर चंपारण सत्याग्रह छेड़ दिया। और गांधी जी तो आप उनकी किताब पढ़िएगा, उन्होंने तो खुद बोला है, जब वो चंपारण गए थे वहां पे इतनी बुरी हालत थी फार्मर्स की, किसानों की इतनी बुरी हालत थी, वहां पे जो किसान था ना महीनों महीनों भर कपड़ा नहीं बदलता था, क्योंकि उसके पास होते ही नहीं थे कपड़े पहनने को, घर था ही नहीं, बहुत बुरी हालत थी, इतना ज्यादा एक्सप्लॉइटेशन था। आप समझ रहे हैं? तो रॉ मटेरियल आ रहा है भारत से, रॉ मटेरियल कॉलोनाइज नेशन से, लेकिन यहां पे जो रॉ मटेरियल भेज रहा है, जो लेबर्स काम कर रहे हैं, उनको एक फूटी कौड़ी नहीं दी, कुछ भी नहीं दिया। यहां पे लोगों का मूड खराब हो गया, ठीक है। और भैया 1840 में इधर कार्ल मार्क्स ने बोला, ऐसी की तैसी, कार्ल मार्क्स ने बोला, सारे लेबर्स को बोला, सारे लेबर्स को बुलाया, उन्होंने बोला, लिखते थे कार्ल मार्क्स ने, कार्ल मार्क्स ने लिखा, अपने 20 साल तक वो बंद रहे थे, एक लाइब्रेरी में ही थे वो 20 साल तक, और सिर्फ वो लिखते थे। और जो कार्ल मार्क्स ने लिखा वो बाद में उसे क्रांति आई, समझ रहे हैं। कार्ल मार्क्स ने बोला कि भैया ऐसा है, जो प्रॉफिट है, तुम जो इतनी बड़ी बड़ी बातें कर रहे हो कैपिटलिज्म एंड ऑल, तुम कैपिटलिज्म, ये तो कैपिटलिज्म से तो भयानक एक्सप्लॉइटेशन हो रहा है, ठीक है, लोगों को तो तुम प्रॉफिट दे नहीं रहे हो, जो प्रॉफिट हो रहा है वो तो तुम खा जा रहे हो, ठीक है। यहां पे जो बुर्जुआ क्लास है, जो कैपिटलिस्ट क्लास है, जो राजा, जो अपर लेयर है, वो तो खूब मलाई खा रही है, लेकिन नीचे वाले को तो तुम पानी भी नहीं दे रहे हो, जो मलाई के बाद बच रहा है, कुछ नहीं दे रहे हो, और इन्हीं की मेहनत पे तुम पल बढ़ रहे हो, और भयंकर एक्सप्लॉइटेशन है। काहे का कैपिटलिज्म? हथियार उठाओ, हथियार उठाओ। पहले तो सोशलिज्म की भावना आई, लेकिन बाद में कम्युनिज्म आया। भाई सोशलिज्म की एक ब्रांच ही है, मैं पॉलिटिकल फिलोसफीज में, मतलब, अ, फिलोसफीज में आपको बताऊंगा, ठीक है। हथियार उठाओ। तो यहां पे क्या हुआ, कार्ल मार्क्स ने बोला हथियार उठाओ, और इधर लोगों ने इस बात को हाथों हाथ लिया, ठीक है। और उसके बाद फिर इतना ज्यादा एक्सप्लॉइटेशन था कि एक के बाद एक इधर आ, हम देखते हैं कि रेबेलियंस होना शुरू हुए, है ना। तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी जिसकी वजह से हुआ बर्थ ऑफ कम्युनिज्म। फिर चाइल्ड लेबर, देखिए लेबर यूनियंस भी बने। ये जो प्रॉब्लम्स हुई थी ना, देखिए इतनी ज्यादा प्रॉब्लम्स हुई थी जब कोई लॉ नहीं थे, फैक्ट्री को कैसे ऑर्गेनाइज करना है लेबर्स के लिए, तो यहां पे बकायदा इंग्लैंड को ये चीज समझ में आई और इंग्लैंड की जो पार्लियामेंट थी उन्होंने एक के बाद एक चाइल्ड लेबर लॉस, ठीक है, 16 घंटे को कम करके 10 घंटे तक किया, हॉलीडे दी। यहां पे लेबर लॉस बनाए गए, लेबर यूनियंस बनाई गई बकायदा कि लेबर काम कर रहे हैं तो इनके लिए एक यूनियन भी, एक प्रेशर ग्रुप होना चाहिए। आप समझ रहे हैं? तो ब्रिटेन की पार्लियामेंट ने ये सारे लॉस बनाए। अब ये नेगेटिव इंपैक्ट था कि लोग बहुत गरीब होते गए। पॉजिटिव इंपैक्ट क्या था? प्रोडक्शन बहुत ज्यादा बढ़ रहा था, ठीक है। कम्युनिकेशन और ट्रांसपोर्टेशन जैसे टेलीग्राफ, रेलवे, रेलवे बहुत इंपॉर्टेंट था। रेलवे का इन्वेंशन industrial revolution के लिए बहुत इंपॉर्टेंट था। रेलवे बन गई स्टीम इंजन से, रेल रोड बन गई, भारत में रेलवे आ गई। हालांकि भारत में रेलवे, जहां पे रेलवे बना रहे थे ब्रिटिशर्स, वो खाली अपने लिए बना रहे थे ताकि जो रॉ मटेरियल का, जो माल का ट्रांसपोर्ट है वो बहुत ही आसानी से हो, अच्छे से हो। आप समझ रहे हैं? तो सब अपने लिए कर रहे थे। ब्रिजेस, रेलवेज बन गई। उस, उसके बाद अर्बनाइजेशन, शहरीकरण होने लगा बहुत अच्छे से, ठीक है। फेमाइन की प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। पहले फेमाइन आता था, यहां पे खूब पैसा मिला, यहां पे, ठीक है, खूब पैसा आया। तो ये कुछ पॉजिटिव इफेक्ट्स भी थे। मैंने बताया ना, कैपिटलिज्म ने, ऐसा नहीं है कि क्या आज जो हम समाज देख रहे हैं वो capitalism, value based capitalism is good, but crony capitalism is bad. Bad value based capitalism होगा तो समाज बहुत अच्छा है। वैल्यू बेस्ड मतलब जब वैल्यूज होंगी, कैपिटलिज्म को, पैसे को कैसे यूज करना है, सोसाइटी के लिए यूज करना है, तब ठीक रहेगा। लेकिन अगर क्रोनी कैपिटलिज्म आ गया, मतलब चंद लोगों के हाथ में ताकत और चंद लोगों ने इसको कंट्रोल करना शुरू कर दिया सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट के चक्कर में, तो वो बहुत खतरनाक है। तो आप समझ रहे हैं, कैपिटलाइजेशन ने, कैपिटलिज्म ने बहुत कुछ दिया भी है, ठीक है। आज जो आधुनिक समाज है वो इसी की ही देन है, इसी की ही वजह से खूब सारे इन्वेंशन हो रहे हैं, समझ रहे हैं। लेकिन on the other end disparity भी बढ़ती जा रही है। ओके, तो बर्थ ऑफ कम्युनिज्म ये मैंने आपको बता दिया। तो ये industrial revolution की पूरी कहानी थी। आई होप आपको समझ में आई होगी, इसमें कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं हुई होगी, समझ रहे हैं। इसकी वजह से कॉलोनियल एक्सपेंशन भी बहुत हुआ, ठीक है, खूब सारी कॉलोनीज एक के बाद एक बनाई गई, ठीक है। तो फर्स्ट फेज क्या हुआ? फर्स्ट फेज में चलिए एक बार हम फटाक से समरी ले लेते हैं। मैंने बताया industrial revolution आया, industrial revolution इंग्लैंड से शुरू हुआ। क्या इसके रीजंस थे? स्टीम इंजन बना, कोल सबसे इंपॉर्टेंट रीजंस था, ठीक है, जिससे industrial revolution आया। इसके मेनली दो फेज हैं। पहला फेज जो है वो 1750 से लेकर पूरे 100 साल तक, 1850-60 तक चला। सेकंड फेज जो है वो लगभग लगभग 1850 से शुरू हुआ और उसके बाद फिर 1950, और अभी हम थर्ड फेज में हैं, ठीक है। तो ये सब समझ गए आप, बहुत ही बढ़िया, वेरी वेरी गुड। तो दोस्तों ये लेक्चर था, आई होप आपको समझ में आया होगा, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing.